कराहल तहसील के ग्राम सिलपुरी में आम आदमी पार्टी की बैठक संपन्न हुई। कई विषयों पर चर्चा की गई। ग्राम सिलपुरी में आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष कुलदीप सिंह तोमर ने ली बैठक, जिसमें सदस्यता अभियान के साथ साथ कई विषयों पर चर्चा हुई। आगामी कार्यक्रमों और विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आम आदमी पार्टी की विचारधारा कार्यकर्ताओं को बताई। आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष कुलदीप सिंह तोमर ने कहा कि आम आदमी पार्टी एक आमजन राजनीतिक दल है, जो कि जनता के लिए संपूर्ण समर्पित है। आगामी विधानसभा चुनाव में हमें आम आदमी पार्टी का सहयोग कर श्योपुर और विजयपुर विधानसभा सीटें जीतनी है और भाजपा और कांग्रेस पार्टी साफ कर देना है। हमारी सरकार बच्चों की शिक्षा और स्वास्थ्य पर अग्रसर रहेगी, किसान भाइयों के हित के लिए काम करेगी। इसके अतिरिक्त अन्य कई विषयों पर चर्चा हुई। इस मौके पर कराहल ब्लॉक के अध्यक्ष विनोद शर्मा, आम आदमी पार्टी के यूथ जिला अध्यक्ष लल्ला सिंह सिकरवार और समस्त कार्यकर्ता उपस्थित रहे। धीरज सिंह परिहार की रिपोर्ट।
इन कार्यक्रमों से क्या उद्देश्य है आपका?
पार्टी का उद्देश्य जिस तरह से जनता भाजपा और कांग्रेस के कुशासन से काफ़ी परेशान हो चुकी है, अब शिक्षा और स्वास्थ्य की राजनीति करने के लिए सभी श्योपुर और विजयपुर विधानसभा के लोग तैयार हैं। इसी के लिए आज सिलपुरी में ये आम आदमी पार्टी का कार्यक्रम आयोजित किया गया था और यहाँ पे 40 से 50 जो युवाओं ने आम आदमी पार्टी की सदस्यता ली है। हमारा उद्देश्य युवाओं को जोड़कर और आम आदमी पार्टी की विचारधारा को घर घर तक पहुँचाने का प्रयास है।
और इससे आगे आपका कोई प्लान है?
हम श्योपुर और विधानसभा श्योपुर विधानसभा और विजयपुर विधानसभा के अंदर हर पोलिंग बूथ पर अपनी एक मजबूत टीम के साथ पार्टी को मजबूत करने का काम करेंगे। प्रत्येक पोलिंग बूथ पर हमारा यूथ जो होगा वो मजबूती से खड़ा रहेगा और आने वाले चुनाव में हम पूरी मजबूती के साथ उतरेंगे। जिस तरह से गुजरात के अंदर आम आदमी पार्टी पूरी ताकत से चुनाव लड़ रही है और वहाँ पे जिस तरह का माहौल अब बन चुका है तो आम आदमी पार्टी दिल्ली और पंजाब के बाद अब निश्चित रूप से गुजरात जीतने वाली है, उसके बाद नंबर madhya pradesh का है।
जी धन्यवाद।